यही है गाइज वो पुरानी हवेली जिसे हम आज आप लोगों के सामने फ्रस्तूत करने जा रहे हैं यह खुंखार हवेली डराबना है और यहां पर पता नहीं नीचे जाने का रास्ता है पर उधर से लोग था तो भाई साब जाके तो देखना परेगा अंदर में क्या है और तो यहीं दोस्तों कैसे हैं आप लोग आपसे बढ़ियांगे तो दोस्तों आज का जो वीडियो है बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि देखो यार सभी किक्षा होती है कि वह जाने पुराने जमाने में राजा लोग कैसे रहते थे राजा महरा राजा लोग और तरह के एक चीज को दिखाने वाला हूं मतलब कि अंग्रेजयों के जमाने का जो हवेली होता है बंगला जिसे बोल सकते हो आप लोग के सामने दिखाने वाला मेरे काउं में बहुत ही पुराना था जो जिसमें ताला लगा हुआ था बहुत ही पुराना एक हवेली रहा है यहां पर मतलब कोई ने रहता था अभी मरमत का काम चल रहा है मतलब इसको मोडिफाइ किया जा रहा है तो इसी बहाने में आपको घुमा सकता हूं अच्छे से तो चलिए सुरू गरते हैं पहले तो मैं यहां पर बताना चाहूंगा थोड़ा लॉग रेंज में जाके केमरा में थोड़ा दूर जाए यह देखिए इसका डिजाइन कुछ इस तरीके का पनाया गया है एक उधर एक अधर और बीच में इस तरीके का और बाहर से भी इसका आर्टी आर्किटेक्ट्टर कमाल का है लेकिन पहले आपको अंदर की चीजों को द दिखेगा तो यह रहा सबसे आगे का मतलब दोनों साइट से एक एक रूम बना हुआ है तो पहले रूम का टूर आपको दे देते हैं और इस रूम में घुशते ही गेट खोलते ही आपको मतलब उस जमाने का वाला फिलिंग आना शुरू हो जाएगा पुराने जमाने का वा यहां पर लोग काम भी कर रहे हैं भी मरमत का और यहां पर में जो इंटरफेस सुरू होता है वो यहां पर है यहां पर लोग हिम्मत नहीं करते हैं रात में आने का क्योंकि डर ही इतना ज्यादा लगता है ना क्या ही बता हूं आपको मैं खुद यहां पर लाइफ में पहली क्योंकि यह दुसरे का घर है अंदर में कुछ जरूरी समान भी हो सकते हैं आपको पता ही पुराने जवाने के घर है तो ख़जाने वगेरा भी हो सकते हैं मुझे पता नहीं है कि आप लोग लुटने में चला आना एड्रेस निगालते हैं और पहले के जमाने के हर घर में एक तो की आनों हुआ करता था जो की मेरे घर में भी है आप लोगेने देखा वह या नहीं पता है वह एक तुल्सी का लगाया गया है लोगर जो जमाने में मोटर कहां से आ गया था भाई जो लगा दिये यहां पर तो कुल मिलाकर आंगन इस तरीके का है और चारो तरफ से गेट बंदर है आपको एक वर चारो तरफ घुमा दो अभी काम वगएर चल रहा है तो यह वायर वगएर लटका हुए है तो यहां पर यह वायर सकता है मुझे नहीं पता है तो इसको खोलते है और अंदर चलते हैं और अंदर आते ही भाई सहाब क्या बताऊगा आपको आप लोग लेको यह ओवर उसे सत्धार रूफ आप लोग देख सकते हैं किस तरीके मतलब लक्री के सपोर्ट से मतलब डवल मंजीला घर बनाया गया है सोचो आप लोग कितना मतलब कमाल का इंजीनियरिंग पहले होता था और नीचे का फर्स तो फैर नॉर्मल ही है इसमें कुछ से स्पेशल नहीं है अब गेट को करते हैं बंद और चलते हैं ऊपर आये बाहर और इधर भी दिखा तो थोरा सा इधर आप लोग देख लो सभी गेट बंद है और जो पुराने-पुराने समान है जो बाहर में लाके रखे हुए है तो गाइस अब जो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं वह इस हवेली इस खंडर का सबसे खौफनाख जगह है मतलब यहां पर अक्सर लोग आते हैं तो डर जाते हैं जो लोग यहां रहते होंगे वह पता नहीं कैसे रहते होंगे मुझे कोई आइडिया नहीं है लेकिन मैं जब जब यहां आया हूं तब तक मैं मैं इस जगह पे आते ही डर गया हूं और रात में आने की हिम्मत तो मेरे यहां पर कुलने का डिजाइन भी इसका कमाल का यहां पर सीद्य किस तरीके का पहले के जमना में ज्यादा खड़ी खड़ी सब्सक्राइब लेकिन फ़िए तरीके की पनाई गया है यहां पर पैर फिचला सीधा नीचे कर गे जाऊंके सब्सक्राइब हम इस हवेली इस खंधर के छट पे पहुंच चुके हैं और यहीं पे आने से लोगों की फटती है रात में आप लोग इधर आओ मैं आपको दिखाता हूं पहले तो यहां का रूम देखो जो की फ़र्स फ्लोर की उपर है और यह जो फ्लोर बनाया गया है यह फटा बनाया गया है इसमें कोई जंशब की बात नहीं है उपर तो अभी का मॉड़न ये लगा दिया गया है वन्हां जो मिट्टी का इसको बोला जाता है वह डाल करके मतलब च्छत के रूप में वह डाला जाता था जो की अभी भी डाला हुए दूसरे चत पर वहाँ आप अब इस रूम को ही आपको नीचे से मैंने दिखाया था इसी रूम को जो कि यहां से टूटा हुआ था और इसके उपर से कोई जाएगा तो वो गिर जाएगा तो चलिए आगे दिखाता हूं आपको इसका चथी गाएव है उपर से और यह पाइप है जो कि अभी लगाया गया है फोर मतलब मॉडर्न यूज के लिए और चथ के उपर का रूम आपको दिखाने वाला हूं जो कि पहला रूम है और यही ब्यवस्ता किया जाएगा था पुरान जावने में जो कि चथ के रूप मे मतलब पानी को नीचे गिराने के लिए यूज किया जाता था अंदर आके देखने के बाद पता चलता है काफी पुराना है लगता है यहां पे काफी साल से कोई नहीं आया है ऐसा लग रहा है और यह मिटी के बने हुए मटके घरे जो कि पूरे टूट चुके हैं कोई और इस रूम का हालत तो पूरा ही बत से बत्तर हो चुका है इधर भी मटके फोर कर रखे हुए है पता नहीं किसने फोरा और यह देखिए पिलर के लिए लक्री का बना हुए है लेकिन पिलर से जादा मजबूत है और जादा पूराना भी है और काफी अच्छा सपोर्ट र इसमें तो कोई समान रखा जाता हुगा फेर पानी श्टोर कि आलता हुगा हधिर में खाली है और इधर फीकर है छोटा चोटा इस यह सब बनाय जाते थे जो अधिवार में से बनाया जाते पूरे रूम में रोशनी फैलती रहती थी ऐसा होता था आप लोग देख सकते हो यहां का च्छत कितना हुचा है और मुझे काफी ज्यादा जूख के बाहर निकलना पर रहा है और गाइस एक और बात बताओ कि आप लोगों को यह देखो इतना मतलब इसका क्रियेटिविटी क मैं कर सकता हूं लोगों के लिए मैं उपर आके उपर आने कोशिच करूंगा खेर ताला लगा होता है इस हबेली में लेकिन आप लोग अगर कॉमेंट करते तो आप लोगों के लिए कुछ भी मैं जुगार लगा के उपर चर जाओंगा और आप लोगों को रात में भी दिक मतलब मज़ा आएगा सच में तो आप लोग वीडियो को वारल करो कमेंट में करो मुझे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए और यह देखो यह पहले के मतलब कि सेफटी के लिए बनाया गया ताकि कोई आंगन में नगीर जाए और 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 इधर से तो टूट टूट चुगा है तूट रहा है मतलब और बाकी सारे रूम्स में ताले लगे हुए हैं और एक यह रूम है जो कि मुझे नहीं लगता कि जाना सेफ होगा विकाउस जा अंदर जाएए पहले आप तस्रीफ रखिए जब मैं अंदर आने की कोशिश कर रहा हूं मेरे कैमरेमेन तो जा चुके हैं अब अंदर आकर आपको दिखाता हूं और गाइस यहां पर खुशकबरी की बात यह है कि यहां पर दो-चार मठके हैं जो साई सलामत हैं लेकिन हम लोग उसे फोड़ने वाले हैं तो स्वाहां फुट गया गाइस हाँ डरावने जगह प्याक का का हम लोग मस्ती कर रहे हैं वहत तेज हो रहा है जैसा कि मैंने आपको बोला था यह खुंखार हवेली डरावना है और यहां पर पता नहीं नीचे जाने का रस्ता है पर उधर से लोग था तो जाके तो देखना पढ़ेंना अंदर मैं क्या है और मुझे अभी बिसे डर लग रहा है चर मैंने कैमरा काifie स्श्क एन ने क्रेंद मुत नहीं होंगे इतना तो मुझे विक। बश्राइब लेकिन जो मेंटेलिटी होती है इनसान की साइकोलोजी होती है वैसे में मतलब डर लग रहा हुआ है कि अब तरीके अब अब देखो आप लोग ने देखा गाइस देखा क्या अगर दिखा तो कमेंट करना यार केसा आवाज आया थंदर से भाई मेरी तो पटके आथ में आ गए लेकिन चल यार चलते हैं लोगों को दिखाना है कि यार कि इतना डरावना है यह हवेलिया जाओ जाओ तुम डरा देते हो बाए मुझे सच में आजवा अब फिर से अब आज़ा जाए एक सेकंड वीडियो बन करो गाइस तरी के यह क्या है गाइस ओ भाई साब ऑर पूरा सेडिया भी नहीं हम लोग नीचे जा रहे हैं और बीच में पता नहीं अंदर से अजीब तरह कि आज जा रहे हैं चंगादरे उञ रही अंदर से पता ने कितने सालों से अंदर में कोई गया होगा भी नहीं गया होगा मुझे पता नहीं तो यार मैं ये फ्लेस लाया था तो इसका उप्योग करना भी सही होगा और मुझे तो सच में बता रहा हूं काफी जादा डर लग रहा है आउनाग मनी तो लाइट ओन येस गाइस तो यहां पर फिर से हिम्मत करने के बाद फ्लेस हाथ में लेके खुद से अंदर गया मैं और अंदर जाने के बाद भाज साहब जो सीन दिखा आप लोग खुद देख सकते हो कैसे चमगादर उल्टा लटके हुए है जैसे की फिल्मों में दिखाया जाता है बिल्कुल उसी क्लियर दिख रहा है लेकिन जब मैं पहली बार अंधेरा में गया था अंदर में तो काफी ज़्यादा डर लगा था मुझे और यहीं नहीं पूरे कमरे में चमगादर फैले हुए है आप लोग छट पे देख सकते हो कितना लटका हुआ है चमगादर और देखके ही मतलब डरावना वाला फिलिंग आ रहा है होरर फिलिंग आ रहा है पूरा डरावना यह घर है और बीच में वो दो मतलब दो लोग की फोटो भी लगे हुई है जो कि पुराने जमाने की है वो और होरर फीलिंग दे रहा है इसमें फाइनली दोस्तों हम लोग अंदर का सीन कंप्लीट करने के बाद बाहर निकलते हैं और मेरे साथ में भॉइस ओभर करके आप लोगों को दिखा रहा हूं अंदर से यह हवेली जितना ज़्यादा ड्रापना है बाहर से यह उतना ही भी देख सकते हो यहां से नहीं बाहर से मैं आपको अभी नीचे चलके दिखाने वाला हूं और यहां से देखो आप लोग जो नीचे जो गार्डन के लिए स्पेस छोड़ा गया था उसके आगे एक रोड भी था और उसके आगे जो छोटा साथ घर दिख रहा है जो कि वह वाला घर है और इधर एक कुवा भी बनाया गया है बाहर में जो कि बाहर के आदमी के पानी पीने के लिए बनाया गया था और हवेली के इस रूम में सायद मैनेजिंग का काम हुआ करता था सायद मूंसी लोग रहा करते होंगे जो कि हिसाब बारी करते होंगे जो कि कारोब बंद है उन सभी के पीछे राज शुपे हुए और छट देखो किस तरीके का है इस च्छत का एक स्पेशल फीचर से गाइस सपोर्ट के लिए जो लक्री यूज किया गया उस वो दोनों मतलब यह दोनों लक्री लक्रियों के बीच में इटा मतलब इट को रख रखा गया है औ और वह अभी इतना ज्यादा सॉलीड हो गया है इतना ज्यादा सॉलीड हो गया है जिसे तोरना मुश्किल ही ने मतलब तोरने में अच्छा खासा एफॉर्ट लगाना पड़ रहा है वर्गर लोग को आप लोग देख सकते हैं यहां पे इसको जारा गया है किस कितना आप लोग को दिखा देता हूं अभी काम के वजह से यह खुला हुआ है वरना हमेशा ताला लगा रहा था आप लोग ने देखा कि कि इतना ज्यादा डरावना यह हवेली था तो आपको वीडियो पसंदा होगा और आप लोग कमेंट करते हो तो मैं वह नाइट वाला चलें करते हैं